ओम हनुमते नमः। नमस्कार मित्रों, मैं अविरल त्रिवेदी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नेति। मित्रों, विशेष श्रृंखला के अंतर्गत आजकल हम ग्रहों के कुंडली के ऊपर पड़ने वाले प्रभाव और उसके बाद कुंडली का जातक के ऊपर पड़ने वाले प्रभाव के बारे में चर्चा कर रहे हैं, अध्ययन कर रहे हैं। कुंडली में बारह भाव स्थित होते हैं। बारह भावों की अपनी कुछ अलग विशेषताएँ होती हैं। उन भावों की क्या विशेषताएँ होती हैं, आज हम इस विषय पर चर्चा करने जा रहे हैं। मित्रों, यह बहुत ही अच्छे वीडियोज हैं। ज्योतिष के बारे में अगर आप जानकारी रखना चाहते हैं तो ये बहुत ही सुंदर वीडियोज हैं। अगर आप शुरुआत से लेकर अंत तक इन वीडियोज को देखेंगे तो निस्संदेह आप ज्योतिष की बहुत सी चीज़ों को जान पाएंगे। तो मित्रों, शुरुआत करते हैं प्रथम भाव से। कुंडली के बारह भाव और उनकी विशेषताएं कुछ इस प्रकार से हैं। नंबर एक, प्रथम भाव, इसे लग्न कहते हैं। अन्य कुछ नाम इस प्रकार हैं: हीरा, तनु, केंद्र, कंटक, चतुष्टय, प्रथम। इस भाव से मुख्यतः जातक का शरीर, मुख, मस्तक, केश, आयु, योग्यता, तेज, आरोग्य आदि विषयों का पता चलता है। नंबर दो, द्वितीय भाव, यह धन भाव कहलाता है। इसके अन्य नाम हैं पणहर, द्वितीय। इससे परिवार, दाई आंख, वाणी, विद्या, बहुमूल्य सामग्री का संग्रह, सोना, चांदी, चल संपत्ति, नम्रता, भोजन, वाकपटुता आदि विषयों का पता चलता है। नंबर तीन, तृतीय भाव, यह पराक्रम भाव के नाम से भी जाना जाता है। इसे मातृभाव भी कहते हैं। अन्य नाम हैं आपोक्लिप, अपचय, तृतीय। इस भाव से भाई बहन, दायां कान, लघु माता मात्राएं, साहस, सामर्थ्य अर्थात पराक्रम, नौकर चाकर, भाई बहनों से संबंध, पड़ोसी, लेखन, प्रकाशन आदि विषयों का पता चलता है। नंबर चार, चतुर्थ भाव, यह सुख भाव कहलाता है। अन्य नाम है केंद्र, कंटक, चतुष्ट। इस भाव से माता, जन्म समय की परिस्थिति, दत्तक पुत्र, हृदय, छाती, पति पत्नी की विधि यानी कानूनी मामले, चल अचल संपत्ति, गृह निर्माण, वाहन सुख आदि विषयों का पता चलता है। पंचम भाव, यह सुत अथवा संतान भाव भी कहलाता है। अन्य नाम है त्रिकोण, पणहर, पंचम। इस भाव से संतान अर्थात पुत्र पुत्रियां, मानसिकता, यंत्र ज्ञान, विवेक, स्मरण शक्ति, विद्या, प्रतिष्ठा आदि विषयों का पता चलता है। नंबर छह, षष्ठ भाव, इसे रिपुभाव कहते हैं। अन्य नाम है रोग भाव, आपोक्लिम, उपचय, त्रिक, षष्ठ। इस भाव से मुख्यतः शत्रु, रोग, मामा, जय पराजय, भूत बंधन, विष प्रयोग, क्रूर कर्म आदि विषयों का पता चलता है। नंबर चार, सप्तम भाव, यह पत्नी भाव अथवा जाया भाव कहलाता है। अन्य नाम है केंद्र, कंटक, चतुष्ट, सप्तम। इस भाव से पति अथवा पत्नी, विवाह संबंध, विषय वासना, आमोद प्रमोद, व्यभिचार, आंतों साझेदारी के व्यापार आदि विषयों का पता चलता है।
नंबर आठ, अष्टम भाव, इसे मृत्यु भाव भी कहते हैं। अन्य नाम है लय, स्थान, पणहर, त्रिक, अष्टम। आठवें भाव से आयु, मृत्यु का कारण, दुख, संकट, मानसिक पीड़ा, आर्थिक क्षति, भाग्य, हानि, गुप्तांग के रोग, आकस्मिक धन लाभ आदि विषयों का पता चलता है। नंबर नौ, नवम भाव, यह भाग्य भाव कहलाता है। अन्य नाम है त्रिकोण और नवम भाग्य। धर्म पर आस्था, गुरु, पिता, पूर्वजन्म के पुण्य पाप, शुद्धाचरण, यश, ऐश्वर्य, वैराग्य आदि विषयों का पता चलता है। नंबर दस, दसम भाव, यह कर्म भाव कहलाता है। अन्य नाम है केंद्र, कंटक, उपचय, राज्य, दसम। दसम भाव से कर्म, नौकरी, व्यापार, व्यवसाय, आजीविका, यश, सम्मान, राज, सम्मान, राजनीतिक विषय, पदाधिकार, पितृधन, दीर्घ यात्राएं, सुख आदि विषयों का पता चलता है। एकादश भाव, यह भाव आय भाव भी कहलाता है। अन्य नाम है उपचय, पणहर, लब्ध, एकादश। इस भाव से प्रत्येक प्रकार के लाभ, मित्र, पुत्रवधु, पूर्व संपन्न कर्मों से भाग्योदय, सिद्धि, आशा, माता, मृत्यु आदि विषयों का पता चलता है। नंबर बारह, द्वादश भाव, यह व्यय भाव कहलाता है। अन्य नाम है अंतिम, आपोक्लिम एवं द्वादश भाव। इस भाव से धन, व्यय, बाईं आंख, सैया सुख, मानसिक क्लेश, दैवी आपत्तियां, दुर्घटना, मृत्यु के उपरांत की स्थिति, पत्नी के रोग, माता का भाग्य, राजकीय संकट, राजकीय दंड, आत्महत्या एवं मोक्ष आदि विषयों का पता चलता है। तो मित्रों, हमारी यह नई श्रृंखला आपको कैसी लग रही है, हमारे वीडियोज आपको कैसे लग रहे हैं, अगर अच्छे लग रहे हैं तो कृपया लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। नमस्कार।